वीकेंड पर एकी बिल्लिंग में काम करने वाली कोवरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो-तीन दीन तब कोई भी आने निवाला था काहनी में ट्विस्स तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होल्योड की फ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्स आते हैं और एंडिंग भी बहुत अच्छी है तो अंतर इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेए अब बीना किसी दिरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारी मेन क्यारेक्टर जैनिवर को ओफिस में काम करता है आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फ्यांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाजे सुनन ब्रिक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करते क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसिल में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है इसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था लिख में इलेक्टरिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इन्होंने अलाम विगरा दबाने की कोशिश किये और कुछ भी वग नहीं करा था लिफ में जेनिफर ने कैमेरी को नोटिस किया कैमेरी में वे विगरा करते हैं पर दूसरे साइड पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल माल सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है Friday, Saturday, Sunday और दो दीन की छुट्टी थी Guy ने Jennifer को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस lift के बार में जादा कुछी पता नहीं है Jennifer ने कहा कि कभी-कभी ये lift आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टाग हो गई है Guy को अचानक से आईड़ आया कि lift के उपर से ये exit हो सकते है हर lift में exit होने के लिए कुछ ना खुछ तो हता है उसने खुद खुलने की कुशिश की पर उसकी इतनी height नहीं थी फिर वो छुपकर Jennifer को उपर की ceiling चेक करने के लिए गयता है Jennifer के चेक करने के बाद भी open नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राया कि आपर कुछ भी नहीं हुआ एक गंडा बीथ गया और Jennifer realize करती है कि अब उसकी flight उसने miss करती है वो गुसा होके और सारी चीजों को गालिया देने लगके उसे प्यास लगी थी तो गाया ने उसे अपनी बॉटल दी Jennifer उसका पानी बिने से मना कर दिया पर गाया ने कहा हमारे पास एक तोई पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे बास opener भी है Jennifer ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक opener दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते है उसने विरबानी पी लिया था वो गाय को एस जेशर एक चॉकलेट दे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल मापकर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ आपर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंडे पीट गई थे है उसे पी करना था पर गाय के सामने इस तरह किसे टॉलेट करना उसे अजीब लगता है गाय में फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शर्म करने की ज़रूद नहीं है उसे मुड़ने के लिए गाती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेप कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारे कोई भी गर्फेंड विकराने है जो तुम अगर घर पर ना आओ तो पुलीस को कॉल करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली time pass करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते हैं गाय ने जनिवर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जनिवर उसके एक funny से drawing बनाती है जनिवर को इसके लिए बुड़ा लगा और गहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे मेरी profile picture रखूंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लगते हैं तो उने भुगे थे तो जनिवर ने कहा कि subject हम change करते हैं अलग-अलग topic पर discuss करते हुए एक दूसरे के partner के साथ crazy story ये बताने लग जाते हैं जनिवर गहती है कि एक बार मेरी boyfriend के साथ लाबररी में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गयता है कि मेरी एक cover करते हैं हम एक बार drive उपर गए थे वो इपर intimate हुए थे ये सब बताते हुए उसे जनिवर के लिए feelings आ गए जनिवर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते हैं intimate होने के बाद गाये ने जनिवर से गा ये तुमारे प्यार में बढ़ सकता हूँ ये पाद जनिवर को बहुत ही अजीब लगी वो से गयती कि हमारे बीज में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना जाती थी गाये को इस बात ने बहुत हट कर दिया वहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ में होने की बाउचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है इस सारा काय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे यह थे हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अजना से गाय का बिहेवेर चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुम्हें देखता हो तुम जब काम बराती हो, काम से जाती हो हर रोज में तुम्हें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिक्रिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जूट कहा था इसी building में He accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो Jennifer के साथ एक दुसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि Jennifer उसे पहिचान है इसाथ उसने सब कुछ किया था वो अपने pocket से चावी निकालता है वो अचे life सٹار्ट हो जाती है जनिफर उसमर गुसा हो गई, कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे, तुमने जो भी किया इसके लिए तुम्हें भुगतना पड़ेगा, यह सुनने के बाद गाये ने लिफ बन कर दिया, जनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया, पर गाये न एक बहुत ही अच्छा प्लैन था, यहाँ लिफ में हमारे बीच में कोई भी डिस्टेक्शन नहीं था, तो हमें एक दूसरे को जान पाए, प्रैक्टिकली हमारे पूरी रिलेशनशिप इस लिफ में हो गई, हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी ह जनिवर अब यह बहुत गुस्सा थी, तो उसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाया था, गाय ने चेक किया, इसमें एक अच्छा सा शर्ट है, जो गाय पहन लेता है, गाय के बास भी गिफ्ट है, जिसमें सीगार, लाइटर और एक कटर है, गुस्से में गाय ने लि कहती है कि मैं उपर जाती हूँ, मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुम्हें उपन कर दूँगी, गाय को उस पर शक आने लग गया था, पर उसे जो बात सुननी थी, यही जनिवर ने कही, वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंड किया, मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी, गाय भी फिर उसे हेल्फ करने के लिए मान जाता है और जनिवर उपर आके, उपर आने के बाद जनिवर ने उसे धोका दे दिया, मैट बहुत डिस्टब हो जाता है, वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है, उसने अपने कपड निकाले, उससे ए यह दोनों इसे इंजोर हो गए थे, गाय अनकॉंशेस हो गया और जनिवर होश में आ गई, लिफ तैसने थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया, गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आप बनाने की कोशिश की, गाय को होश आने के बा पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा, ओबाद में कोर्ट में जुटी साविद नहीं हो सकती, तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अब कनफेस कर दो, अगर गाय ने ऐसा नहीं किया, तो जनिवर उसे बहुती बुरी तरीके से हट करने वाली थी, गाय जासे सिकुरिटी गार नहीं था, मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था, जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी, कि कार में मेरी कोवर कर के साथ में इंटिमेट हो रहा था, तभी उसका एक्सिलन्ट हो गया, उस पर चार्जर लगे, पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे, तो six months में बाहर आ गया, पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम ने मिलता था, slowly-slowly उसके financial situation खराब हो गे, और उसे security guard का का काम करना पड़ा, वो जनिफर से कहता है, कि मैं फिर से मेरी old life को महसुस करना चाहता था, इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान कि नेक्सीन में लेकता है, कि मैट के साथ काम करने वाला security guard, ये अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है, उसने तो छुट्टी ली थी, वो वापस आने निवाला था, पर girlfriend को यहाँ लेकर आया, वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है, उसने camera म पर हमला करकर उसे बेहुच कर देता है, वो वापस आया और अपनी की उसने मैट को दे दी, गाय कहता है कि उपर आ, मुझे help की जरूरत है, वो आधा ही अंदर आया था, तभी गाय ने लिफ्ट को चालो करकर उसे मार डाला, वो लिफ्ट में ही उसकी body रख देता है, जेनि मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है, अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ते पर वो लेकर गया, वो थ्रेज कैन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की body को जला देने वाला था, वो जब ट्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थ उस पर वो हमला कर देती है, जल्दी से गाड़ी में बैठ गे और आगे चलीगी, उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था, वो बहुत ज़्यादा गुस्ता हो जाती है, रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला, गाए को इडिस्विन में डा पेट्रोल छीड़ा कर मार डाल दिये, उखेस לפ